दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर technical office के इस वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको दिखाना चाहते हैं Vivo V25 Pro, जो कि आप सामने इस डब्बे पर देख रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड, हमने एक फ़ोन खरीदा Vivo V25 Pro और आप जो ये वीडियो देख रहे हैं फ्रेंड, हमने इस वीडियो को Vivo V25 Pro के वीडियो से ही शूट कर रहे हैं फ्रेंड, जो कि आप मेरे अगल बगल चारों तरफ जो ब्लर देख रहे हैं फ्रेंड, ये एक Portrait video होता है और लोग इसको ज़्यादा जानकारी भाषा में डीएसएलआर बोलते हैं, यानी कि डीएसएलआर वीडियो। लेकिन फ्रेंड हमने इस वीडियो को Vivo V25 Pro के फ़ोन से ही आपको इस वीडियो में लाइव शूट करके आपको दिखा रहे हैं। बहुत सारे लोग आते हैं जो वीडियो में तो बहुत अच्छा क्वालिटी देते हैं, एक से एक फोर के वीडियो बनाते हैं, लेकिन फ्रेंड अगर Portrait video का ऑप्शन जब आता है तो वो इस चीज़ को दिखा नहीं पाते हैं। बस थोड़ा सा स्टाइल दिखा देते हैं कि ऐसा फ़ोन है वो फ़ोन है, लेकिन वो ज़मीनी स्तर पर कैसा फ़ोन होता है फ्रेंड वो बहुत कम लोग बता पाते हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं Vivo V25 Pro का पूरा का पूरा डिटेल, कैमरा का क्या फैसिलिटी है, कितने मेगापिक्सल का कैमरा है और इस फोन में किस प्रकार से आप डीएसएलआर वीडियो को शूट करेंगे। आफ्टर मतलब इस वीडियो के बाद सारे इसका सेटिंग के वगैरह सारे चीज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले हम आपको बता दें कि हमने इस Vivo V25 Pro को फोन सॉरी इस फोन को खरीदा है और इस फोन को खरीदने में कितने पैसे लगे हैं हम इस वीडियो में सारे के सारे चीज़ के साथ डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले बता दें फ्रेंड कि आप जो ये वीडियो देख रहे हैं ये Vivo V25 Pro के फ़ोन से ही शूट किया गया है, ये कोई कैनन 200D का वीडियो नहीं है। तो फ्रेंड आप जो ये क्वालिटी देख रहे हैं ये पीछे के कैमरे से हम इस फ़ोन को यानी कि रियर कैमरे से शूट कर रहे हैं। फ्रंट कैमरे से भी फ्रेंड ब्लर का ऑप्शन है, वो भी हम आपको इस वीडियो में बहुत ही तुरंत चालू करके दिखाने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड उससे पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जरूर जुड़िएगा। तो चलिए फ्रेंड आगे का रिव्यू।
दोस्तों आपको दिखाते हैं।
अब जो ये आप वीडियो देख रहे हैं ये वीडियो फ्रेंड अब ये फ्रंट कैमरे से हम शूट कर रहे हैं, जो कि Vivo V25 Pro के फ़ोन से ही हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं। और फ्रेंड हम आपको बताते चलें कि आप जो ये मेरे बैकग्राउंड में देख रहे हैं ये फ्रंट कैमरे के साथ ही इस वीडियो में ऑटो फोकस का इतना अच्छा क्वालिटी है कि हम आपको लाइव इस वीडियो में दिखा रहे हैं कि अगर आप वीडियो बनाना चाहते हैं, ब्लॉग बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये फ़ोन बहुत अच्छा है, क्योंकि आप देखिए पीछे मेरे बैकग्राउंड में सारे के सारे चीज़ ब्लर हो गए। और इसका ऑटो फोकस का बात करें कि बहुत अच्छा है। अगर आप डीएसएलआर कैमरे को यूज करते हैं तो आपके लिए एक आदमी का ज़रूरत पड़ता है, अगर आप ब्लॉग बनाते हैं तो उसमें भी एक आदमी का ज़रूरत पड़ता है। लेकिन फ्रेंड अगर आप इससे अगर आप शूट करना चाहते हैं तो आपका वीडियो बहुत ही बखूबी के साथ बनेगा। जैसे कि देखिए मेरा बैकग्राउंड कितना ख़राब है, जैसे कि पीछे दीवार है, लेकिन फ्रेंड अगर हम इस वीडियो में इस फ़ोन के साथ शूट कर रहे हैं तो कितना अच्छा लग रहा है। तो ये तो रहा फ्रेंड फ्रंट कैमरा। अब चलिए फ़ोटो की बात करते हैं।
दोस्तों, ये फ़ोटो जो है पोर्ट्रेट मोड में हमने इस फोटो को खींचा है और आप देख सकते हैं कि इसमें ऑटोमेटिक ब्यूटी प्लस का ऑप्शन आ जाता है। और बात करें तो ये सिंपल फ़ोटो खींचा गया है फ्रेंड फ्रंट कैमरे के साथ, जो कि बहुत अच्छा क्वालिटी है। आप इस फोटो को देखिए, ये रियर कैमरे से हमने इस फोटो को खींचा है जो कि बहुत ही खूबसूरत है और ये नॉर्मल में पीछे वाले कैमरे से हमने इस फोटो को खींचा है। तो दोस्तों, आप सामने देख रहे हैं कि ये रहा मेरा Vivo V25 Pro mobile phone, जो कि टच स्क्रीन यानी कि स्क्रीन पर ही ये इसका फिंगर लॉक है। और जो आप सामने ये कैमरा देख रहे हैं फ्रेंड, ये 32 मेगापिक्सल का है और इसको आप देख रहे हैं ये चौंसठ मेगापिक्सल। और भी क्या-क्या डिटेल है हम आपको इस वीडियो में इस मोबाइल के बारे में सारी चीज़ बताएंगे और हमने इस फ़ोन को क्यों खरीदा है उसका भी आपको इस वीडियो में पूरा review देंगे। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं फ्रेंड कि हम बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। और ये रहा, हम अपने बॉक्स को अनबॉक्स कर चुके हैं। फ्रेंड देखिए, हमने इस फ़ोन को जहां जिस दुकान से लिया था वहां पर ही अनबॉक्स करके इसको एक्टिवेट करना रहता है, तो इसलिए हमने इसको वहां पर ही ओपन कर लिया था। तो हम अपने इस बॉक्स को ओपन कर लिए और यहाँ से यहाँ पर जैसे कि हम आपको दिखा दें कि यहाँ पर मोबाइल फ़ोन रहता है, तो थोड़ा सा मोबाइल को किनारे करते हैं और इसको जो इसका केस है मोबाइल का, इसको फ्रेंड स्क्रॉल करके बाहर निकालते हैं। और ये रहा उस दुकान का बिल, और बिल के साथ इस मोबाइल फ़ोन का एक I M E I जो मेरा ओरिजिनल नंबर है इसको साथ में मिला है, इसको भी रख लेते हैं। इसके बाद इसके अंदर ये मोबाइल फ़ोन था, चलिए इसको भी हटा देते हैं। और ये सारे बुक हैं इसके, जो कि इनके बारे में review देता है कि आप कैसे कैसे क्या करेंगे। और आगे भी और भी चलते हैं, जो कि ये मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन के ऊपर था, इसको भी हटा देते हैं। और ये रहा एक बुक, जो कि अगर हम पढ़ें तो अच्छा लगेगा क्या क्या है, वारंटी कार्ड वगैरह है इसमें। तो आपको अगर ये सारी चीज़ मिले तो आप इसको रख लीजिए। इसके बाद क्या करेंगे कि एक इसमें चार्जर मिलता है, जो कि आप सामने देख रहे हैं वीवो का चार्जर है और ये फ्लश चार्जर है, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा हमको फ़ोन लगा, इसलिए हमने इसको लिया। और हमने इसको क्यों लिया इसका भी डिटेल बताएंगे। और ये रहा केबल, और केबल के साथ एक छोटा सा पिन सभी लोगों को मिलेगा अगर आप इस फ़ोन को परचेज करते हैं। तो इसको रख देते हैं अब जैसे था उस प्रकार से। और अब फ्रेंड आते हैं मोबाइल की तरफ कि मोबाइल में क्या है। तो सबसे पहले बता दें इस मोबाइल फ़ोन का खासियत जो है, हमने आपको सबसे पहले फिंगर स्क्रीन है, ये आप जान गए। कैमरा जो है फ्रंट 32 मेगापिक्सल है और ये चौंसठ मेगापिक्सल है। सबसे पहले हम आपको बता दें मेरा मोबाइल फ़ोन लेने का रीज़न ये है कि हमने इस फ़ोन को लिया है कैमरे की वजह से, क्योंकि अगर आप कैनन 200D अगर आप कैमरा परचेज करते हैं तो जो उस कैमरे में आपको फैसिलिटी मिलेगा, आपको इस कैमरे में फैसिलिटी मिलेगा। क्या फैसिलिटी है हम आपको इस वीडियो में बताना चाहेंगे, ठीक है। इस कैमरे में क्या फैसिलिटी है हम आपको इस वीडियो में बहुत ही बारीकी से दिखाएंगे। जैसे कि हम इस कैमरे को ओपन कर लिए फ्रेंड, ठीक है, और हम अपने कैमरे से ही अपने फ़ोन को शूट कर रहे हैं फ्रेंड, सॉरी मोबाइल से ही। और आप देख सकते हैं कि इसका फ़ोटो है, हम लोग को, हम लोग जो यूट्यूबर हैं फ्रेंड, हम लोग को सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम होता है वीडियो से। तो अगर हम वीडियो पर क्लिक करते हैं तो इसमें एक ऑप्शन आता है Portrait video का, जो कि यहाँ पर अगर हम एक्सीलेंट कर देंगे और हमने जैसे कि अपने हाथ को रखा तो आप देख सकते हैं कि ये सारा का सारा चीज़ जो पीछे है ब्लर हो जाता है। ठीक है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि 64 megapixel pano, live photo, slow motion time lapse pro, document, double exposure और स्पोर्ट, मतलब बहुत सारे जो डुअल व्यू भी हैं, ये सारे चीज इस कैमरे के अंदर हैं। चलिए कैमरा का तो हम लोग जान गए। और Portrait video जो है रियर स्क्रीन और फ्रंट स्क्रीन दोनों पर है। इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि अगर हम अपना वीडियो डीएसएलआर के जैसा बनाना चाहें तो ये दोनों तरफ से बना सकते हैं, फ्रंट कैमरे से और रियर कैमरे से भी। अगर हम कैमरे का सेटिंग ओपन करें, आपके सामने फ्रेंड हम आपको शो करें तो ये बहुत अच्छा है। अभी जब हम इसको यूज कर रहे हैं तो बहुत ही स्मूथली चल रहा है। इसमें मेरा आठ जी बी रैम है। थोड़ा सा हम अबाउट फ़ोन को चेक करते हैं फ्रेंड, और इस फ़ोन में हम इसको फर्स्ट टाइम चला रहे हैं तो इसमें थोड़ा दिक्कत होगा। थ्री थ्री गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर है, डेमनेसिटी तेरह सौ ऑक्टा कोर, आठ जी बी रैम है, प्लस इसमें आठ जी बी और एक्स्ट्रा इसमें रैम हम यूज कर सकते हैं, यानी कि सोलह जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी फ़ोन का स्टोरेज है। ठीक है, इसमें हमने सारे चीज़ को चेक करके बहुत ही अच्छा रिव्यू करके लिया है। और फ्रेंड, हम इस मोबाइल का लेने का सबसे मकसद, सबसे बड़ा मकसद था कि हम इससे अपना Portrait video शूट कर सकें। तो अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हैं तो आप इस फ़ोन को ले लीजिए। अब आते हैं फ्रेंड बिल की ओर कि ये फ़ोन हमको कितना का पड़ा। तो फ्रेंड आप सामने देख रहे हैं कि इस बिल में हम आपको दिखाना चाहेंगे कि पैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का ये हमको फ़ोन पड़ा और ये हमको छत्तीस हज़ार रुपये लगभग इस फ़ोन को देना पड़ा। वहाँ पर ज़्यादा कंसेशन हुआ नहीं, हम क्या किए कि छत्तीस हज़ार का फ़ोन था तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ में इस फ़ोन को हमने परचेज कर लिया। तो फ्रेंड आज के वीडियो में हम आपको यही अपने फ़ोन का रिव्यू दिखाने वाले थे और भी इस फ़ोन में क्या-क्या खासियत है हम आपको आने वाले वीडियो में दिखाते रहेंगे। तो फ्रेंड आप मेरे वीडियो को एक लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हैं। बहुत सारे खासियत हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा फ्रेंड, इसलिए हम इस वीडियो में बहुत सारे चीज़ नहीं दिखा पाए। जो सारे लोग खोजते हैं हमने इस वीडियो में वही चीज़ दे दिया, जो कि बहुत सारे हमारे जैसे यूट्यूबर हैं जो ब्लर वीडियो बनाना चाहते हैं, Portrait video. तो फ्रेंड कैनन 200D अगर आप खरीद रहे हैं तो एक बार आप इस फोन को देखिएगा, क्योंकि ये फोन ब्लर वीडियो बनाने के लिए बहुत ही अच्छा है और बहुत ही खूबसूरत फोन है। क्योंकि अगर आप कैनन 200D कहीं भी यूज करते हैं तो आपको कैमरा ले जाना पड़ेगा, उसके साथ आपको ट्राइपॉड लेना जाना, ले जाना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि आप इस फोन को ले लीजिए। ये बहुत अच्छा फोन है जिसमें चौंसठ मेगापिक्सल और बत्तीस मेगापिक्सल का ये कैमरा आता है। तो फ्रेंड वीडियो में इतना ही रहेगा, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो में हम आपको इसका पूरा सेटिंग का रिव्यू देंगे। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में।
दोस्तों, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और वीडियो देखने के लिए फ्रेंड बहुत बहुत धन्यवाद।